आइए हम लोग 10th class UP board के प्रोज का second chapter है A LETTER TO GOD, जिसको किसने लिखा है? जी एल फ्यूएंट्स ने, ठीक है, जिनका लाइफ टाइम कितना रहा है 1928 टू 2011, 12 सॉरी, है ना। तो इनको आप फिगर में देख सकते हैं, ठीक है। आइए पहले हम लोग जानते हैं इस आथर के विषय में और फिर उसके बाद कुछ लेसन के विषय में, फिर लेस-, हम लोग लेसन स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पूरे ग्रामर और मीनिंग सिनोनिम्स के साथ पूरा चैप्टर पढ़ाऊंगा, बने रहिए। मैं इस चैप्टर को दो पार्ट में करने की कोशिश करूंगा ताकि अच्छे से हो सके, ठीक है। देखिए अबाउट द आथर, आथर माने लेखक होता है, यानी लेखक के बारे में क्या है, कौन है? जी एल फ्यूएंट्स। कौन है? G L Fuentes, one of the famous modern writers, यानी आधुनिक जो थे प्रसिद्ध उनमें से एक थे, प्रसिद्ध लेखक जो थे, one of the famous modern writers, ठीक है, एक आधुनिक प्रसिद्ध लेखक थे। Has written for the young as well as the old, has written यानी लिख चुके हैं, ठीक है, फॉर द यंग यानी जवानों के लिए, एज वेल एज साथ ही साथ इसके द ओल्ड यानी बूढ़ों के लिए भी। ही इज द सिंपल, वो एक साधारण थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर, छोटी कहानियों के लेखक, एंड ह्यूमरिस्ट, ह्यूमरिस्ट का मतलब होता है ठिठोलिया, समझे ना, ये मजाक करने वाला, कौन, तो ह्यूमरिस्ट भी थे वो। फिर उसके बाद he is a journal writer who has written on the simple themes. He is the journal writer, वो कैसे थे, बिल्कुल साधारण ही लेखक थे, हु जिन्होंने हैज रिटन लिख चुके हैं या लिखे हैं, ऑन द सिंपल यानी साधारण थीम्स यानी विषयों पर, ठीक है, साधारण विषयों पर लिखा। A LETTER TO GOD, जो ये राइटर है हमारे, मतलब इसका अर्थ हुआ अ लेटर यानी एक पत्र, टू गॉड यानी भगवान को, तो यानी भगवान को एक पत्र, तो A LETTER TO GOD जो ये शीर्षक है हमारा टाइटल, तो इज हिज सिंपल स्टोरी, ये इनकी एक अपनी साधारण कहानी थी, which is full of the humour, जो कि हंसी से भरी हुई थी, ठीक है। ये तो आप समझ गए होंगे इनके विषय में भी, और इन्होंने थोड़ा सा स्टोरी के विषय में भी हल्का सा जानकारी दी। आइए अब द अबाउट द लेसन के विषय में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। ये क्या है, तो Lencho the hard working farmer, जो लेंचो था वो क्या था, बहुत हार्ड वर्किंग फार्मर था, यानी कठिन परिश्रम करने वाला किसान। लिव्ड इन द वैली, कहाँ रहता था, घाटी में रहता था। On the top of the low hill, एक छोटी सी पहाड़ी के टॉप पे रहता था, ऊंचाई पे, ठीक है। One morning he faced ruin, one morning एक दिन, ही फेस्ड उन्होंने सामना किया, रुइंस बर्बादी का, due to other severe snowfalls resulting a total damage of his crops. One morning एक दिन, ही फेस्ड उसने सामना किया, ruined due to other severe स्नोफॉल्स, सेवरे माने होता है गंभीर, ठीक है ना, गंभीर स्नोफॉल यानी कि बर्फबारी या ओले गिरना, ठीक है। वहाँ हेल स्टोन था, आप स्नोफॉल तो जैसे कश्मीर वगैरह में गिरता है उस तरीके का आप समझ लेंगे यहाँ, ठीक है। तो ओले आप कहिए, गंभीर ओलेबारी हुई, ठीक है। रिजल्टिंग, उसका परिणाम हुआ कि the total damage of his crops, उसका फसल पूरी बर्बाद हो गई। He turn to God in the distress and wrote a letter asking him to send money. He turn to God, वह भगवान की ओर उसने रुख किया, ठीक है, इन डिस्ट्रेस यानी तनाव में, एंड रोट अ लेटर, परेशानी में भी आप बोल सकते हो ना, स्ट्रेस तो समझते हो है ना, एंड रोट और उसने लिखा एक पत्र, और आस्किंग हिम और उनसे कहा, टू सेंड मनी, धन भेजने के लिए, पैसा भेजने के लिए। अब पोस्टमैन सा द लेटर, एक पोस्टमैन ने देखा, A LETTER TO GOD, ठीक है ना, द LETTER TO GOD यानी भगवान के लिए एक पत्र, एंड टूक इट और उसे ले गया द पोस्ट मास्टर के पास, और हु फर्स्ट लाफ्ड, पहले वो हंसा, एंड देन वाज सरप्राइज्ड, फिर वह आश्चर्यचकित हुआ, at the faith of the writer, यानी कि जो राइटर था यानी लेखक जिसने पत्र लिखा था, ये उसके लिए हो रहा है कि लेख पत्र लिखने वाले व्यक्ति के जो है विश्वास पर बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ। फिर उसके बाद ही collected some money from his employees, उसने अपने एम्प्लॉयज से कुछ धन इकट्ठा किया यानी कर्मचारियों से, एंड सेंट इट और उसे भेज दिया, टू द लेंचो यानी लेंचो को, along with a letter, letter के साथ। तो when the Lencho got the letter, जब लेंचो ने लेटर पाया, with the money and counted it less, जब उसे गिना तो कम पाया, तो ही फेल्ट फ्यूरियस, तब वह थोड़ा चिंतित हो गया। सो ही रोट अनदर लेटर, उसने दोबारा एक लेटर लिखा, टू गॉड भगवान को, आस्किंग हिम उनसे कहा क्या, to send rest of the money यानी बची हुई जो पैसे हैं, send to send rest of money not by the post as the post office employees, जो पोस्ट के द्वारा दूसरे कर्मचारियों के द्वारा आप पैसा ना भेजें। वर बट बन, यहाँ एम्प्लॉयज़ वर द क्या है, बंच ऑफ क्रूक्स हैं। बंच ऑफ क्रूक्स का मतलब होता है, ये देखिए दिख नहीं रहा होगा आपको, ये बंच ऑफ क्रूक्स का मतलब होता है कि एक मुहावरा लिखा है, जैसे ऊँट के मुंह में जीरा बोल देते तो इसका मतलब ऊँट और जीरा थोड़े ना हो गया। ऐसे बंच ऑफ क्रूक्स का मतलब होता है धूर्त। क्या होता है, धूर्त व्यक्ति है, बेईमान, ठीक है।
अब ये जैसे बंच माने तो आप जानते हैं शाखाएं होता है, क्रूक्स माने टूटी हुई। तो अब जो टूट सकती हैं शाखाएं, अगर पेड़ पे लात रखें तो क्या होगा, धोखा दे देगी कि नहीं देगी, तो यानी धोखेबाज, ठीक है, चालाक आप बोल सकते हो। तो ये मुहावरे का अर्थ हुआ इसका, ठीक है। एडम्स फ्रेजेस बोलते हैं इंग्लिश में मुहावरे और लोकोक्तियों को, ध्यान रखिएगा, एडम्स फ्रेजेस, ठीक है। ये आपको आगे की क्लासों में जरूरत पड़ेगी। आइए अब हम लोग चैप्टर शुरू करते हैं, ठीक है। तो चैप्टर शुरू करने में देरी नहीं करते हैं। देखिए शुरू से वीडियो बढ़ाना हो इस बात का ध्यान रहेगा। देखिए शुरुआत से ही बिल्कुल अच्छे से आप समझना। द हाउस यानी घर, ठीक है। The only one in the entire valley, the only one यानी एक ही था, इन द एंटायर वैली में, उस घाटी में, ठीक है। Sat on the crest of low hill, sat on the crest यानी चोटी पर स्थित था, sat on the crest of a low hill यानी एक निचली पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। फ्रॉम हिज हाइट, उस ऊंचाई से, one could see the river, one माने कोई भी एक आदमी, जैसे ही वाज वी, ऐसे बोल ही वा और वी हम लोग बोल देते हैं, हम तुम, तो उसी तरीके से वन मतलब कोई भी, कोई भी व्यक्ति, वन कुड सी कोई भी देख सकता था, द रिवर नदी, and the field of the ripe corn dotted with the flowers. The field, field यहाँ खेत है, ठीक है, और राइप माने तो पका हुआ होता है, राइप माने क्या होता है, पका हुआ। तो और कॉर्न तो आप वैसे तो कॉर्न माने शायद भुट्टा होता है, पक्का है, लेकिन यहाँ पर आपको अनाज बोल सकते हो, ठीक है। राइप कॉर्न का मतलब अनाज, पका हुआ अनाज की खेती, ठीक है। तो and the field of the ripe corn dotted, dotted का मतलब बिंदुदार, ठीक है, विद द फ्लावर्स फूलों के साथ, दैट ऑलवेज प्रॉमिस्ड जो कि सदैव वादा कर रही थी, अ गुड हार्वेस्ट यानी एक अच्छी फसल की, ठीक है। एक फूलों के साथ, अगर शुरू से बिल्कुल हम जो लोग एक सेंटेंस में जोड़ के बोलें इसको हिंदी में तो क्या बोलेंगे, one could see the river, कोई भी एक व्यक्ति वहां से देख सकता था नदी को, और एक अनाज के फसल को, पके हुए अनाज के फसल को इक्का दुक्का खेतों पे फूलों के साथ, जो कि ये वादा सदैव वादा करती थी कि अच्छी फसल होगी, ठीक है। इसके बाद है द ओनली थिंग, एक ही चीज़ थी, द अर्थ नीडेड यानी कि जो आपका ज़मीन थी, भूमि थी, उसको आवश्यकता थी, was a downpour at least a shower, ठीक है। Was a downpour, downpour का मतलब होता है मूसलाधार बारिश, क्या होता है, बहुत तेज बारिश, ठीक है। और शावर का मतलब बौछार, उसको क्या ज़रूरत थी, एक या तो बहुत तेज बारिश की या हल्की फुहार वगैरह की, ठीक है। मतलब कुल मिला के आपको पानी की आवश्यकता थी। तो क्या हो गया, वाज डाउन पावर और द लीस्ट अ शावर।
एक भारी बारिश की, और या तो कम से कम छींटे तो पड़ने ही चाहिए, बूंदाबांदी हो जाए। थ्रू आउट द मॉर्निंग यानी पूरे दिन, Lencho who knew his fields intimately. Throughout the morning Lencho, तो थ्रू आउट मॉर्निंग द लेंचो का मतलब क्या हो गया? थ्रू आउट का मतलब पूरा, ठीक है, या सारे बोल सकते हो, और डे का मतलब पूरे दिन। तो इस प्रकार से आपको हो गया कि जो लेंचो अच्छे से सवेरे से शाम तक सारा जानता है अपने खेत के विषय में ना, क्योंकि डैश लगा हुआ ना, throughout the morning Lencho who knew his fields, वो लेंचो जो सवेरे से शाम तक अपने खेत को जानता है, इंटीमेटली या बंधा हुआ है, हैड डन नथिंग एल्स, वो कुछ भी नहीं कर सकता था, वो कुछ भी नहीं कर सकता था। इंटीमेटली माने, अ, घनिष्ठता से बंधा होना या पूरी तरीके से उससे जुड़ा होना, ठीक है। हैड पूरी तरीके से, हैड डन नथिंग, वो कुछ भी नहीं कर सकता था। एल्स है बट सीन्स द स्काई, फिर भी, एल्स बट फिर भी, लेकिन सीन वो देख रहा था या देख, देख सकता था सेकंड फॉर्म में, द सॉरी सा होती सेकंड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म में सीन द स्काई, आसमान की ओर, toward the north east, toward माने की ओर, किधर, नॉर्थ ईस्ट यानी उत्तर और पूर्व की ओर, फिर भी वह उत्तर पूर्व की ओर देख रहा था, ठीक है, और उसके पास कोई चारा भी नहीं था। फिर उसके बाद है now we are the really going to get some water. ये देखिए इन्वर्टेड कॉमा में बंद है तो कुछ किसी से बात कर रहा है या कोई कह रहा है। Now we are really going to get some water, अब हम लोग पानी प्राप्त करने जा रहे हैं। नाउ अब, वी आर रियली गोइंग हम जा रहे थे, टू गेट पाने, सम वाटर यानी कुछ पानी, वुमेन यानी महिला ने कहा, यानी उसकी औरत ने, वाइफ ने कहा। The woman who was the preparing supper, the woman यानी वो महिला जो हु वाज प्रिपेयरिंग यानी तैयार कर रही थी, सपर यानी भोजन, रात के भोजन को, शाम के भोजन को क्या क्या बोलते हैं, सपर। रिप्लाइड उत्तर दिया, yes God willing, God's willing, yes हाँ भगवान की तो यही इच्छा है, ठीक है। The older boy were working the working in the field, जो बड़ा लड़का था वो खेत में काम कर रहा था। While the smaller ones were playing near the house, जबकि उनमें से जो छोटा था, वाइल जबकि द स्मॉलर वंस उनमें से जो एक छोटा था, वर प्लेइंग खेल रहा था, नियर द हाउस यानी घर के पास में ही। Until the woman called to them all, until यानी तब तक जब तक वुमेन कॉल्ड देम ऑल, जब सबको पुकार नहीं लिया।
कम फॉर द डिनर, खाने को आने के लिए, खाने के लिए जब तक सभी को पुकार नहीं लिया तब तक वो सब खेल रहे थे और वो खेत में काम कर रहा था, ठीक है, बड़ा वाला लड़का। अब इसके बाद है आगे, it was during the meal, यानी खाने के दौरान, रात का भोजन जो है, just as Lencho has predicted big drop of a rain began to fall. It was during the meal, ठीक है, भोजन के दौरान, ठीक है, जब खाना सभी लोग खा रहे थे तो क्या हुआ, just as Lencho had predicted, जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी कर चुका था या किया था, big drop of the rain यानी एक बड़ी बूंद बारिश की, बिगन टू फॉल गिरना प्रारंभ हो गई। In the north east huge mountain of the clouds, in the north east यानी उत्तर और पूर्व की ओर, ह्यूज माने विशाल यानी बहुत बड़े बड़े, वास्ट भी बोल सकते हैं, माउंटेन्स यानी पर्वत, ऑफ क्लाउड्स किसके, बादल के, कुड बी सीन देखे जा सकते थे, अप्रोचिंग आते हुए या उभरते हुए, ठीक है, बाहर निकलते हुए या प्रयास करते हुए कि अब बरसने वाले हैं, ठीक है, तो यहाँ अप्रोच आप आते हुए लिखिए तो ज़्यादा अच्छा होगा। The air was fresh and sweet, the air यानी कि हवा, वाज फ्रेश एंड स्वीट ताजी और, अ, मधुर थी, ठीक है। The man went out for no other reason, जो मैन था यानी व्यक्ति था, लेंचो था, वेंट यानी गया था, आउट यानी बाहर, फॉर नो अदर रीजन किसी दूसरे कारण के लिए नहीं, than to have the pleasure of the feeling the rain, than to have वो प्राप्त करने के लिए, जबकि प्राप्त करने के लिए, द प्लीजर यानी प्रसन्नता, ऑफ फीलिंग अनुभव करने के लिए, द रेन बारिश की, वो बारिश के सुख का आनंद लेने के लिए गया था, ऑन हिज बॉडी अपने शरीर पे, अपने शरीर पे वो बारिश का आनंद लेने के लिए गया था। एंड व्हेन ही रिटर्न, और जब व्हेन ही रिटर्न वह वापस लौटा, तो ही एक्सक्लेम्ड, ही एक्सक्लेम्ड माने वह उस, एक्सक्लेम्ड माने होता तेजी से अचानक अपने भाव प्रकट करके बोलना, उसको एक्सक्लेम्ड बोलते हैं ना आश्चर्य के साथ। तो, ए, इसका मतलब हो गया कि वो जब लौटा तो कुछ जोर से बोलता हुआ अचानक अपने भाव व्यक्त करते हुए बोला, ठीक है, क्या बोला, आइए हम लोग अगले इसमें पढ़ते हैं। These are rain drops falling from the sky, these are not rain drops falling from the sky, ये these are not rain drops, ये बूंदें नहीं हैं, ये बारिश की बूंदें नहीं हैं, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई जो आसमान से गिर रही हैं, दे आर न्यू कॉइन्स ये नए सिक्के हैं, द बिग ड्रॉप्स यानी जो बड़ी बूंद है, ठीक है, are ten cents pesos, ten cent pieces, जो बड़ी बूंद है the big drop are ten cent, जैसे हम लोगों के यहाँ रुपया और पैसा चलता है उसी तरीके से सेंट है, ठीक है। तो सेंट पीसेस यानी दस पैसे का टुकड़ा है, ठीक है, दस सेंट का टुकड़ा है। एंड द लिटिल जो छोटी है वन एंड फाइव, वो एक और पाँच के सिक्के हैं, ठीक है। इसके बाद कॉइन तो खैर कहीं नहीं लिखा, लेकिन एक और पाँच के हैं, इतनी ही बात है। फिर उसके बाद with a satisfied expression, with satisfied यानी संतोषजनक, एक्सप्रेशन का मतलब आप क्या बोलेंगे, एक्सप्रेशन को भाव बोल सकते हैं अपना, एक्सप्रेस करने को हम लोग क्या बोलते हैं कि अपने अनुभवों को जो है एक्सप्रेस करते हैं, फीलिंग्स को, भावों को, ठीक है। तो विथ कहाँ गया, with a satisfied expression, with satisfied expression का मतलब संतोषजनक भावों के साथ। ही रिगार्डेड, ही रिगार्डेड यानी विचार करना होता है, रिगार्डेड माने क्या होता है, विचार करना। तो he regarded the field of ripe corn with its flower draped in a curtain of rain. उसने विचार किया था कि जो मैदान यानी खेत था राइप कॉर्न पके हुए अनाज का, विथ इट्स फ्लावर अपने फूलों के साथ, ड्रैप्ड यानी लपट चुका है, इन द कर्टन यानी पर्दे में, ऑफ द रेन यानी बारिश के। उसने ऐसा भाव, संतोषजनक भाव जो है क्या किया, अपने मन में रखा, लाया कि जो है बारिश के पर्दों के साथ अब पूरे तरीके से पके हुए अनाज की फसल ड्रैप्ड यानी लपेट चुकी है, ढक चुकी है, यानी हर तरफ से उसके बारिश हो रही थी, ठीक है। फिर उसके बाद है आपका बट लेकिन सडनली अचानक ही strong winds began to blow, तेज हवाएं चलने लगी। And along with the rain, इसके साथ साथ, अलोंग विथ यानी इसके साथ साथ, the rain very large hail stones began to fall, बारिश ने बड़े बड़े ओलों को गिरना भी प्रारंभ करा दिया, ठीक है। या बारिश में हेल स्टोन के साथ साथ बहुत बड़े बड़े ओले भी गिरने लगे, पत्थर भी गिरने लगे। दीज ट्रूली, दीज ट्रूली यानी ये सत्ता में, did resemble new silver coins, ये नए सिल्वर यानी कि चांदी के सिक्कों में असेंबल हो रहे थे। The boys exposing, the boys यानी जो लड़के थे, एक्सपोजिंग यानी एक्सपोजिंग देमसेल्फ खुद को खोल रहे थे या पानी में, टू द रेन बारिश में अपने आप को कपड़े उतार के नहाने के लिए, आनंद लेने के लिए वो खुद अपने आप को एक्सपोज कर रहे थे, खोल रहे थे। Ran out to collect the frozen pearls, ran out जब बारिश चली गई तो टू कलेक्ट यानी इकट्ठे कर रहे थे, द फ्रोजन पील्स यानी जमे हुए मोती, यानी कि जो छोटे छोटे आपके ओले गिरते हैं तो गोली जैसी मिलती है ना वो, ठीक है। फिर उसके बाद है आपका It is really getting bad now, अब वास्तव में यह बुरा हो रहा था। एक्सक्लेम्ड द मैन, मैन ने जोर से बोला। I hope it passes quickly, या जल्दी, मैं आशा करता हूँ इट पासेस क्विकली, या जल्दी से ही गुजर जाए। I did not pass quickly, it it did not pass quickly, या तेज़ी से नहीं गुजरा। फॉर एन आवर, एक घंटे तक। The hail rained on the house, जो हेल थे यानी ओले थे, रेंड माने बरसते रहे, ऑन द हाउस घर पर, द गार्डन यानी बगीचे पर, द हेल साइड्स हिल साइड्स पहाड़ियों की तरफ, द कॉर्न फील्ड अनाज की खेती की तरफ, ऑन द होल वैली और पूरी घाटी में, पूरी घाटी में ओले गिरते रहे, गार्डन में गिरते रहे, हैं कॉर्न फील्ड पे गिरते रहे, हिल साइड में गिरते रहे। द फील्ड वाज वाइट, जो आपकी फील्ड थी वो कैसी हो गई, the field was white as is covered with the salt, जैसे कि नमक से ढक गई हो। नॉट आ लीफ रिमेन्ड, एक भी पत्ती ना बची थी, ऑन द ट्रीज यानी पेड़ों पर। The corn was the totally destroyed, वैसे कॉर्न माने भुट्टा होता है तो भुट्टे की फसल भी बोल सकते हो या अनाज भी। यहाँ the corn was totally destroyed, अनाज पूरी तरीके से बर्बाद हो गया था। The flowers were gone, flowers मतलब फूल चले गए थे, were gone from the plants जो है किससे, पौधों से। Lencho's soul was filled with the sadness, Lencho की आत्मा वाज फिल्ड यानी भर चुकी थी, विथ सैडनेस किसके साथ, दुख के साथ, दुख से उसकी आत्मा भर गई थी। When the storm had passed, storm माने तूफान होता है, when the storm had passed जब तूफान गुजर चुका था, he stood in the middle of the field, वह खेत के बीच मैदान में खड़ा था, and said to his son, और अपने लड़के से कह रहा था, क्या कह रहा था, आइए हम लोग कर लेते हैं आगे। अ प्लेज ऑफ द लोटस, ये देखिए लोटस होता है आपकी टिड्डियाँ, ठीक है, अब प्लेग माने उनका झुंड, अ प्लग ऑफ लोटस या प्लग माने, सॉरी प्लग बोलने में प्लेग लिखा हुआ है, ये प्लेग की स्पेलिंग जो प्लेग बीमारी होती है, तो प्लेग का मतलब एक तरीके की गंभीर समस्या या आपदा बोल सकते हो। तो आप प्लेग ऑफ लोटस यानी कि टिड्डियों की जो आपदा होती है, वुड हैव लेफ्ट, वो भी कुछ लेफ्ट छोड़ देती है, मोर देन दिस, इससे कहीं अधिक, ठीक है। आप प्लेग ऑफ लोटस यानी कि टिड्डियों की जो आपत्ति होती है, वुड हैव वो भी कुछ छोड़ देती है, would have left more than the this, इससे भी कहीं अधिक। The hail has left nothing, the hail यानी ओलो ने, हैज़ लेफ्ट नथिंग कुछ भी छोड़ ना रखा था, ठीक है। दिस ईयर We will have no corn, इस साल हम अनाज नहीं कर पाएंगे। दिस ईयर, इस ईयर मतलब दिस ईयर इस वर्ष, वी विल हैव हम नहीं रखेंगे, नो कॉर्न कोई भी अनाज, ठीक है। That night was a sorrowful one, that night वो रात, वाज माने थी, द सोरोफुल यानी दुख की, वन हर एक के लिए। ऑल आवर वर्क सारी जो मेहनत थी, फॉर नथिंग कुछ न थी। There are no one who can help us, there are no कोई भी ना था, वन एक भी व्यक्ति, हु कैन हेल्प अस जिसकी वो सहायता कर सकता, कोई जो उसकी सहायता कर सकता था, ठीक है, या हमारी सहायता कर सकता है, ये इन्वर्टेड कामा में वो बोल रहा है अपने लड़के से, ठीक है। देयर इज नो वन कोई भी ऐसा नहीं है, हु कैन हेल्प अस जो हमारी सहायता करे। We shall all go hungry this year, we shall all go अब हम सबको भूखा रहना होगा, दिस ईयर इस वर्ष। But in the heart of all उन सभी के हृदय में, हु लिव्ड रहते थे, इन द सोलेटरी हाउस एकाकी घर में, in the middle of the valley उस मध्य घाटी में, तो there but in the hearts of all who lived in the solitary house जो उस घर में एकाकी घर में रहते थे वैली के मिडिल में, ठीक है, उनके हार्ट्स में क्या था, there, there all our work, there are, there are कहाँ से, हाँ, there was, there, there was a single hope, केवल एक आशा थी उनके हृदय में, एक आशा थी, help for the from the God यानी भगवान से मदद की, किससे, भगवान से मदद की। वीडियो देख लेते हैं, ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक है, वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, इतना ही रखते हैं, फिर आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।